दोस्तों, जंगल एक ऐसी जगह है जहाँ पे लाखों तरह के जानवर पाए जाते हैं। अगर हम दुनिया के सबसे बड़े जानवर की बात करें तो आपके दिमाग में एक ही नाम आएगा और वो नाम है हाथी। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हाथी संबंध कैसे बनाते हैं? हाथी के पूंछ की एक बाल की कीमत कितनी होती है? और क्या आप ये जानते हैं कि एक हथनी का प्रजनन काल कितने महीनों का होता है? वेल तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हाथी के बारे में कई सारी ऐसी चीजें बताएँगे जो कि आपको चौंका देंगी। दोस्तों, एक हाथी की लंबाई ग्यारह दशमलव पाँच फीट तक हो सकती है। साथ ही साथ इनका वजन छह टन तक हो सकता है। दोस्तों, आपने ऐसा कई बार देखा होगा कि हाथी अपने कान को हिलाते हैं। दरअसल ऐसा करने के पीछे की वजह यह है कि ऐसा करके हाथी अपने बॉडी के हीट को बाहर निकालते हैं। दोस्तों, जब भी हम हाथी को देखते हैं तो हाथी के सूंड के पास उसके दो दांत होते हैं। इसका इस्तेमाल ये खाना चबाने के लिए नहीं बल्कि अन्य कामों के लिए करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हाथी के इस दांत की कीमत कितनी होती है? दोस्तों, हाथी के दांत काफी ज्यादा महंगे बिकते हैं और इसके लिए कई लोग इनके दांतों की तस्करी भी करते हैं। इस चक्कर में कई हाथियों की हत्या भी कर दी जाती है। कुछ लोग इसका इस्तेमाल सजाने के लिए करते हैं तो कुछ लोग इसका आभूषण बनाते हैं। हाथी के दांत से बनने वाली चूड़ियां भी लोगों के बीच काफी फेमस है, जिसके लिए लोग लाखों रुपए खर्च कर देते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि इन हाथी के दांतों में ऐसा क्या होता है कि इनकी कीमत इतनी ज्यादा होती है? दोस्तों, ऐसे तो हाथी के दांतों में ऐसी कोई धातु नहीं पाई जाती है कि इसकी कीमत इतनी ज्यादा होती है, लेकिन इसके सांस्कृतिक मायने बहुत ज्यादा है। साथ ही साथ इसका इस्तेमाल कई सारे लोग सजाने के लिए और अपने स्टेटस को बनाने के लिए भी करते हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए हाथी के दांतों की कीमत के बारे में तो इनकी कोई फिक्स कीमत नहीं होती है। लेकिन आज से कुछ साल पहले अफ्रीका में हाथी की दांत की तस्करी करते हुए कुछ लोगों को पकड़ा गया था और उन लोगों ने बताया कि एक हाथी की कीमत उन्हें 20 करोड़ रुपए से भी ज्यादा मिलती है। दोस्तों, एक हाथी ऑन एन एवरेज 60 से 70 सालों तक जिंदा रहता है और इनके बारे में एक चौंका देने वाली बात यह है कि ये लगातार 16 घंटों तक खा सकते हैं, जबकि अन्य कोई जानवर ऐसा नहीं कर सकते हैं। और एक हाथी 120 किलो से भी ज्यादा खाना खाता है। आपने हाथी के बड़े-बड़े पांव तो देखे ही होंगे। अगर कोई शख्स हाथी के पांव के नीचे आ जाए तो ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है कि उसकी जान बच पाए। आपने पढ़ा भी होगा कि पुराने जमाने में राजा महाराजा दोषियों को हाथी के पैर के नीचे दबवा दिया करते थे, जिसके बाद दोषी की मौत हो जाती थी। हाथी के पांव पे बड़े-बड़े खुर पाए जाते हैं। आपको बता दूं कि हाथी के दुम की एक बाल की कीमत 20 डॉलर से भी ज्यादा होती है। अगर इसे भारतीय रुपए में कन्वर्ट किया जाए तो इसकी कीमत 15 से 1600 रुपए होगी। दरअसल वियतनाम और फिलीपीन के लोग हाथी के बालों को अपने घर में रखते हैं। ये लोग हाथी के बाल को शुभ मानते हैं। हाथी के बारे में एक दिलचस्प बात यह भी है कि हाथी पानी में तैर सकता है। आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा कैसे मुमकिन है, क्योंकि हाथी का वजन काफी ज्यादा होता है। तो जरा आप इस वीडियो को देखिए जिसमें हाथी पानी के ऊपर तैरता हुआ दिख रहा है। दोस्तों, एक मादा हाथी 50 साल की उम्र तक बच्चे पैदा कर सकती है और हाथी का बच्चा 22 महीनों तक माँ के पेट में रहता है। आपको बता दें कि हाथी का बच्चा जब पैदा होता है तो वो अंधा होता है और इसका वजन 20 किलो तक होता है। दोस्तों, देखने में तो हाथी विशाल होते हैं, लेकिन ये दुनिया के सबसे शांत जानवरों में से भी एक होते हैं। इसीलिए तो प्राचीन काल से ही लोग हाथियों को पालते भी हैं। दोस्तों, हाथी की सूंड बहुत सेंसिटिव होती है। अगर इस पे मक्खी भी बैठ जाए तो ये मक्खी को महसूस कर लेते हैं। इस भारी भरकम जानवर की याददाश्त बहुत तेज होती है। अगर आप किसी भी हाथी को परेशान करेंगे तो वो हाथी अगर आपके पास दोबारा आएगा तो आपको पहचान लेगा और हो सकता है कि वो आपके ऊपर हमला कर दे। हाथियों के बारे में एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये खुद को शीशे में देख के पहचान सकते हैं। अगर हाथियों के झुंड में कोई हाथी मर जाता है तो ये इंसान के जैसे ही शोक मनाते हैं और ये कुछ दिनों तक खाना पीना छोड़ देते हैं। साथ ही अगर कोई पुराना हाथी इनके झुंड में वापस आ जाए तो ये उस हाथी से गले मिलते हैं, सेम वैसे ही जैसे कि हम इंसान करते हैं। हाथी खुद को ठंडा रखने के लिए खुद के बदन में कीचड़ लगा लेते हैं। दोस्तों, अब हम आपको हाथी की एक कहानी सुनाते हैं। दरअसल अपने भारत में ही एक हाथी था जिसे कई महीनों तक लोगों ने कैद करके रखा था और इसे कैद करने वाला इसे बहुत कम खाना दिया करता था और इसे जंजीर में बांध के रखता था। जब इस बारे में दूसरे लोगों को पता चला तो लोगों ने पुलिस में कंप्लेन किया, जिसके बाद ये मामला न्यायालय में चला गया और कोर्ट ने फैसला दिया कि जल्द से जल्द इस हाथी को आजाद कर दिया जाए। लोगों ने जब इस हाथी को खाना दिया तो इस हाथी के आंखों से आंसू निकलने लगे, जिससे ये बात पता चलती है कि हाथियों के अंदर भी इमोशंस होते हैं, जिसे हम इंसान अक्सर इग्नोर करते हैं।